नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप सभी का नेहा की पाक्षाला में और आज मैं आपको घर पर आमचूर पाउडर बनाने का एक बहुती बढ़िया तरीका बताने वाली हूँ जो कि बहुती सिंपल है और बहुती असानी से आप उसको फॉलो भी कर सकते हैं तो चलिए शिरू क करते हैं यहां पर मैंने तीन किलो कच्छे आम लिये हैं आमचूर पाउडर बनाने के लिए और इन कच्छे आमों को मैंने अच्छे से धो लिया है साफ पानी से और फिर सूखे कपड़े से बढ़िया से पोच लिया है और यह मैं आपको एक कच्छा आम दिखा रही हूँ आप देख सकते हैं कि इसी तरीके का कच्छा आम आपको लेना है ये एकदम टाइट है बिल्कुल भी लूज नहीं है तो टाइट टाइट बढ़िया कच्छा आम आपको लेना है आम चूट पाउडर बनाने के लिए तो अभी हमें इनको छील लेना है तो आम के ऊपर का ये ज असानी से किसी भी ग्रॉसरी शॉप में मिल जाता है लेकिन वो प्योर भी नहीं होता है और काफी महंगा भी बढ़ता है और हम कच्छे आम से आमचूर पाउडर बड़ी असानी से बना करके तयार कर सकते हैं घर पे तो क्यों ना आमचूर पाउडर घर पे बनाया जाए जो क एकड़म प्योर भी होगा और हमें महंगा भी नहीं पड़ेगा पूरे आम हमने छील लिये हैं तो अभी हमें एक बड़ी परात या थाली ले लेनी हैं और कद्धुकस के जो मोटे वाले रेडी हो जाएगा तारे कच्छे आम हमने कद्दूकस कर लिये हैं और देखिए इस तरह से ये बढ़िया से कद्दूकस भी हो गया है तो अभी ये मैंने एक ट्रे ले ली है और उस पर मैंने क्लिंग रैप लगा ली है तो अभी हम क्या करेंगे कि ये जो कद्दूकस किये इनको ट्रे में डालेंगे और ट्रे पर फैला लेंगे अच्छे से एक ट्रे पर हमने कद्दुकस किया हुए कच्छे आम को अच्छे से पैला लिया है और जो बागी का बचा हुआ कच्छा आम है उसको हम दूसरी ट्रे पर अच्छे से पैला लेते हैं और इस ट्रे पर भी हमने क्लिंग रैप लगाई हुई है तो ये दो ट्रे पर हमने कद्दुकस किया हुए कच्छे आम को बढ़िया से पैला लिया है और अब हमें इनको धूप में सुखा लेना है अच्छे से तो 2-3 दिन में ही ये जो कदुकस के हुए आम है ये अच्छे से सूख जाएंगे तो अभी देखिए पूरा कच्छा आम अच्छे से सूख गया है आप देख सकते हैं ये सूखने पर ये कितना कम रहे गया है पहले ये कितना जादा लग रहा था और अभी आप देखिए ये बहुत इसली टूट रहा है मतलब कि ये अच्छे से सूख चुका है तो अभी एक mixage जार ले लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हमें ये सूखा हुवा कच्चा आम पीस लेना है अभी देखिए ये मोटा-मोटा पिस गया है और काफी कम भी रहे गया है तो जो बाकी का बचा हुवा सूखा आम है उसको भी हम mixage जार में डाल करके पीस लेते हैं तो पूरा सूखा हुआ कच्चा आम हमने पीस लिया है अच्छे से और ये एकदम बारीत पिस गया है इसमें बिलकल भी आम के टुकड़े नहीं है अब ये जो आमचूर पाउडर हमने बना करके तयार किया है इसको हम चान लेते हैं जिससे कि जो थोड़ा बहुत भी मोटा होगा न वह पूरा निकल जाएगा और हमें बारीक एकदम फाइन आम चूर पाउडर मिल जाएगा तो ये देखिए एकदम बारीक बढिया और एकदम प्यूर आमचूर पाउडर बन करके रेडि हो गया है आप किसी भी एर टाइट जार में इस आंचूर पाउडर को 6-7 मह तक स्टोर करके रख सकते हैं इससे आप खटी मीटी चटनी बना सकते हैं सबजियों में इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप भी इस आसान तरीके से अमचूर पाउडर बनाईए और अपने experience मेरे साथ comments box में जरूर शेर कीजिए बाई बाई टेक केर हैव नाइस टेए